तो अगर आप यहाँ पे अपस्टॉक एक यूज़र हैं, आपने यहाँ पे अपस्टॉक पर अपना डीमैट अकाउंट ओपन किया है और अभी तक आप यहाँ पे अपस्टॉक का ओल्ड एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे थे ट्रेडिंग के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, स्टॉक को बाय करने के लिए, सेल करने के लिए, या आपने अभी यहाँ पे न्यूली अपना अपस्टॉक पे अपना डीमैट अकाउंट ओपन किया है ट्रेडिंग के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, रेफर के लिए, तो अभी के टाइम में आपको एक अपडेट देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे जो अपस्टॉक का ओल्ड एप्लीकेशन है कुछ ही दिनों में क्लोज होने वाला है। देन आप यहाँ पर अपस्टॉक के ओल्ड एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर पाएंगे, ना ही आप इस एप्लीकेशन के थ्रू ट्रेडिंग कर पाएंगे, स्टॉक को ना बाय कर पाएंगे ना सेल कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर अपस्टॉक के न्यू एप्लीकेशन पे स्विच करना होगा। देन आप उस एप्लीकेशन के थ्रू अपनी ट्रेडिंग की जर्नी दोबारा से शुरू कर सकते हैं, स्टॉक को बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में आपको इसी के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूँ कि अगर आप यहाँ पे अपस्टॉक का एक यूज़र हैं, आपने यहाँ पर डीमैट अकाउंट ओपन किया है, तो अपस्टॉक के न्यू एप्लीकेशन को कैसे आप यूज़ करेंगे, कैसे आप यहाँ पे अकाउंट को अपने लॉगिन करने के बाद से फंड ऐड करके अपना फर्स्ट ट्रेड बाय करेंगे, सेल करेंगे। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो आपको ध्यान से देखनी है। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन पे, वहाँ से मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाता हूँ लाइव डेमो के साथ कि कैसे आप यहाँ पे स्टॉक को बाय करेंगे, सेल करेंगे, कैसे फंड ऐड करेंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो आपको ध्यान से देखनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूँ। आपको सिंपली करना क्या होगा, अपस्टॉक के न्यू एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना होगा। अगर एप्लीकेशन आपके फ़ोन में नहीं है तो अदरवाइज़ आपको सिंपली करना क्या होगा, प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना होगा। अपडेट करने के बाद से आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद से यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा, अपना सिक्स डिजिट का लॉगिन पिन एंटर करना होगा। देन आप इस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन करने के बाद से एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं अपस्टॉक के न्यू ऐप में कैसे आप यहाँ पे फंड ऐड करके अपना फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट करेंगे, कैसे आप यहाँ पे किसी स्टॉक को, किसी शेयर को बाय करेंगे, कैसे सेल करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर ले एप्लीकेशन के ओवरव्यू के बारे में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे माई लिस्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। माई लिस्ट के अंदर आप अपना यहाँ पे वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हो। वॉच लिस्ट के अंदर आप अपने फेवरेट स्टॉक को ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे अलग अलग वॉच लिस्ट क्रिएट कर रखा है, आप देख सकते हैं। इस तरह से अपना वॉच लिस्ट बना सकते हो, मैनेज कर सकते हो। उसके बाद से एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है ऑर्डर्स का। ऑर्डर्स पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो भी अपना ऑर्डर प्लेस किया होगा, जो भी अपने यहाँ पर ऑर्डर बाय किया होगा, जो भी आपकी ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गए होंगे, वो सारी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। पोर्टफोलियो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपकी पोजीशन क्या है, आपकी होल्डिंग क्या है, आपने कौन कौन से कंपनियों के स्टॉक बाय करके रखे हैं, ये सारी चीज़ यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगी। डिस्कवर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे अपस्टॉक के न्यू एप्लीकेशन पे ये फीचर ऐड किया गया है, जहाँ पर आपको मार्केट का ओवरव्यू देखने को मिलेगा, जैसे कि निफ्टी फिफ्टी। आप यहाँ से इसे चेंज भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जैसे कि निफ्टी बैंक, सेंसेक्स, ये सारी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको इंडेक्स ऑप्शन का चैन देखने को मिल जाएगा निफ्टी फिफ्टी का और बैंक निफ्टी का। आप इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे इनके चैन को देख सकते हो, जैसे कि कॉल और पुट में आपको सारी चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके अलावा अगर आप बैक आओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा मार्केट के अंदर टॉप गिनर स्टॉक कौन से हैं, टॉप लूजर स्टॉक कौन से हैं, किस स्टॉक में मूवमेंट जाता है, किस में हाई है, ये सारी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद से एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है अकाउंट का। अकाउंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, फंड्स का और प्रोफाइल का। तो यहाँ पर फंड्स पर क्लिक करके आप अपने डीमेट अकाउंट के अंदर फंड ऐड कर सकते हो, क्योंकि अगर आप इस एप्लीकेशन के थ्रू ट्रेडिंग करना चाहते हो, अपना फर्स्ट स्टॉक बाय करना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फंड ऐड करना होगा। फंड ऐड करना बहुत ही सिंपल है। जैसे कि देख सकते हैं कि मेरे यहाँ पे अपस्टॉक में एक रुपये बीस पैसे हो रहा है। मैं यहाँ पे फंड ऐड करना चाहता हूँ, सिंपली मैं करूँगा क्या, ऐड फंड पे क्लिक कर दूंगा। ऐड फंड पे क्लिक करने के बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, अमाउंट एंटर करना होगा। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ ऐड करके अपना फर्स्ट ट्रेड स्टार्ट करना चाहता हूँ, सिंपली अमाउंट एंटर करूँगा। एंटर करने के बाद से नीचे आपका बैंक अकाउंट हो जाएगा और नीचे आपको देखने को मिलेगा पेमेंट मेथड में यूपीआई का और अदर पेमेंट मेथड पे क्लिक करके आप यहाँ पे नेट बैंकिंग और यहाँ पे यूपीआई आईडी के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो। लेकिन मैं सिंपली यहाँ पे यूपीआई एप्लीकेशन सेलेक्ट करूँगा, continue to UPI app select करूँगा। उसके बाद से आपको यहाँ पे यूपीआई एप्लीकेशन को सेलेक्ट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जो भी यूपीआई एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल होंगे, आपको सिंपली करना क्या होगा, उन्हें सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको पासवर्ड को वेरीफाई करना होगा। सेम बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करके अपना यूपीआई पिन एंटर करना होगा और यहाँ पे जो फंड है इजीली ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने हंड्रेड रुपीज़ का फंड ऐड कर लिया है। आपको सिंपली करना क्या होगा, डन पे क्लिक करना होगा। डन पे क्लिक करने के बाद से बैक आएंगे, पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा टोटल कैश में यहाँ पे वन हंड्रेड वन रुपीज़ शो होने लग गया है। प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके प्रोफाइल के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो अब चलिए हम बात करते हैं अपस्टॉक पे फंड ऐड करने के बाद से कैसे आप यहाँ पे किस स्टॉक को बाय करेंगे, कैसे सेल करेंगे। तो आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको माई लिस्ट के अंदर आना होगा, ऊपर आपको प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना होगा, अलाउ पे क्लिक करना होगा। देन आप यहाँ पे किसी भी कंपनी के स्टॉक को सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे आइडिया के स्टॉक सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको आइडिया के स्टॉक देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको आइडिया का स्टॉक बाय करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको चार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, नीचे बाय एंड सेल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बैक आएंगे, प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे तो जो स्टॉक होगा आपके वॉच लिस्ट के अंदर ऐड हो जाएगा। वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करने के बाद से अगर आप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर ही स्टॉक देखने को मिलेगा। इसे बाय करना बहुत ही सिंपल है। आपको सिंपली करना क्या होगा, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, बाय पे क्लिक कर देना होगा। बाय पे क्लिक करने के बाद से ऊपर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एनएससी और बीएसई का। तो आप यहाँ से कोई से भी एक्सचेंज सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद से एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा रेगुलर का और जीटीटी का। तो आप यहाँ से रेगुलर सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर अगर आप जीटीटी सेलेक्ट करते हैं तो आप किसी स्टॉक को पर्टिकुलर डेट के लिए बाय कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए आप चाहते हैं कि ये जो स्टॉक है इस प्राइस में मुझे चाहिए, तो आप इसके लिए जीटीटी ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। जब भी स्टॉक का प्राइस आपके रेट पे आएगा तो जो आपका ऑर्डर होगा एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर नए हैं, अगर आप फर्स्ट टाइम ट्रेड कर रहे हैं तो आपको सिंपली रेगुलर सेलेक्ट करना होगा। देन आपको नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, डिलीवरी का और इंट्राडे का। तो अगर आप किसी स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रहे हो तो आपको यहाँ पर डिलीवरी सेलेक्ट करना होगा। अगर आप किसी स्टॉक को सेम डे बाय करके सेम डे सेल करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको इंट्राडे सेलेक्ट करना होगा। तो मैं सिंपली यहाँ पर डिलीवरी सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद से आपको नीचे क्वांटिटी एंटर करनी होगी। तो मैं यहाँ पे फाइव क्वांटिटी बाय करना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे आइडिया के स्टॉक की जो प्राइस है छः रुपये अभी पचास पैसे के आसपास आ रहा है। तो मैं सिंपली यहाँ पे पाँच स्टॉक बाय करूँगा तो इसके लिए तैंतीस रुपये पे करने पड़ेंगे।
प्राइस में आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से लिमिट प्राइस भी सेट कर सकते हो। उसके अलावा आप यहाँ पे प्राइस को मार्केट भी कर सकते हो। अगर आप मार्केट सेलेक्ट करोगे तो जो प्राइस होगा मार्केट में उस रेट पे जो आपका ऑर्डर होगा एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे लिमिट सेलेक्ट कर लोगे तो आपको यहाँ पे लिमिट सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे स्टॉक को छः रुपये पचास पैसे में बाय करना चाहता हूँ, सिंपली मैं यहाँ पे लिमिट सेलेक्ट कर लूँगा। देन आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। उसके बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, रिव्यू बाय ऑर्डर पे क्लिक कर देना होगा। देन आपको सिंपली करना क्या होगा, सबमिट ऑर्डर पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट ऑर्डर पे ऐसे आप क्लिक करेंगे, देख सकते हैं हमारा जो ऑर्डर है वो फाइनली प्लेस हो चुका है। जैसे हमारी लिमिट प्राइस आएगी जो हमने यहाँ पर सेट की है, जिस रेट में हमारा जो ऑर्डर होगा एग्जीक्यूट हो जाएगा। देन जो ये स्टॉक है आपके पोर्टफोलियो के अंदर टी प्लस वन होल्डिंग के बाद देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन पे अपना फंड ऐड करके अपना फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट कर सकते हैं। अब चलिए हम बात कर लेते हैं जो भी आप यहाँ स्टॉक बाय करेंगे उसे कैसे सेल करना होगा। तो सेल करने के लिए आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो पे क्लिक करना होगा। पोर्टफोलियो में आपकी पोजीशन और होल्डिंग दोनों देखने को मिल जाएगी। तो होल्डिंग में आपके वो स्टॉक देखने को मिलते हैं जो कि आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाय करके रखे हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे आइडिया का स्टॉक है, प्रदीप का स्टॉक है, पीसी ज्वेलर्स है, सुप्रीम इंजीनियरिंग है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे आइडिया के स्टॉक को सेल करना चाहता हूँ जो कि ऑलरेडी मैंने बाय करके रखा है इससे पहले। तो इसके लिए सिंपली आपको करना क्या होगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद से आपको सेल पे क्लिक करना होगा। सेल पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एनएससी और बीएससी का। तो मैं सिंपली यहाँ पे एनएससी सेलेक्ट कर लूँगा। आप इन दोनों एक्सचेंज में से कोई सा भी एक्सचेंज सेलेक्ट कर सकते हो। देन आपको कुछ इस तरह से पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली करना क्या होगा, क्वांटिटी एंटर करना होगा। प्राइस में आप यहाँ पे फिर से लिमिट सेलेक्ट कर सकते हो या मार्केट सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपली मार्केट सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको रिव्यू सेल ऑर्डर पे क्लिक कर देना होगा। रिव्यू सेल ऑर्डर पे ऐसा आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जब भी आप किसी स्टॉक को सेल करने जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिन में एक बार अपने टी पिन को वेरीफाई करना होगा। उसके बाद से आप यहाँ पे अनलिमिटेड स्टॉक को सेल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे फर्स्ट टाइम वेरीफाई करना कंपलसरी है। तो आपको सिंपली करना क्या होगा, टी पिन को वेरीफाई करने के लिए अगर आपके पास टी पिन है तो आपको यहाँ पे I have a pin पे क्लिक करना होगा। अगर आपके पास टी पिन नहीं है तो आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको नीचे अपने बी ओ I D को कॉपी करना होगा और नीचे का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा generate pin on C D S L, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा। स्क्रॉल करके नीचे आना होगा, जो आपने बी ओ I D copy किया था उसे आपको सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देना होगा। बी ओ I D enter करने के बाद से नीचे आपको अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना होगा, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद से आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी रिसीव होगा। आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको ओ टी पी को एंटर करना होगा, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट पे ऐसे आप क्लिक करेंगे, आपका जो यहाँ पर टी पिन है जनरेट हो जाएगा। अब आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आपको please click here to go back पे क्लिक कर देना होगा। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको फिर से क्रॉस करके रिमूव करना होगा। ट्राई अगेन पे क्लिक कर देना होगा। ट्राई अगेन पे क्लिक करने के बाद से अब आपको सिंपली करना क्या होगा, I have a pin पे क्लिक कर देना होगा। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको टी पिन को एंटर करना होगा, जो कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे और मेल आईडी पे रिसीव हुआ है। टी पिन को एंटर करने के बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, वेरीफाई पे क्लिक कर देना होगा। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद से आपके मोबाइल नंबर पे फिर से एक ओटीपी रिसीव होगा। उस ओटीपी को एंटर करने के बाद से आपको सिंपली करना क्या होगा, फिर से आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई करेंगे, यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन अप्रूव का मैसेज देखने को मिलेगा। तो आपको सिंपली करना क्या होगा, क्रॉस करके बैक आना होगा। देन आपको सिंपली अब करना क्या होगा, यहाँ पर आपको सबमिट ऑर्डर पे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करेंगे देन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो आपका ऑर्डर होगा यहाँ पे प्लेस हो जाएगा। और जैसे आपकी लिमिट प्राइस आ जाएगी, आपका जो ऑर्डर होगा यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपस्टॉक पे डीमेट अकाउंट ओपन करने के बाद से यहाँ पर फंड ऐड करके अपना फर्स्ट ट्रेड बाय कर सकते हो, सेल कर सकते हो। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। इसके अलावा इससे रिलेटेड कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हम मिलते हैं कैसे वीडियो साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।